नमस्कार बच्चों, आज हम आपके लेखा शास्त्र के दूसरे पुस्तक के पाँचवें अध्याय, जो कि लेखांकन अनुपात है, उसका चौथा व अंतिम भाग देखने जा रहे हैं। बच्चों, यह आपकी परीक्षा की दृष्टि से व कंपनी मामलों के आपकी जानकारी की दृष्टि से, दोनों ही दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय है। इस अध्याय में हमने अनुपातों के अर्थ से लेकर विभिन्न प्रकार के अनुपातों की गणना करना अभी तक सीखा है। हमने तीन श्रेणियों के अनुपातों पर चर्चा की है, द्रवता अनुपात, ऋण शोधन क्षमता अनुपात व आवर्त अनुपात। आज हम एक अति महत्वपूर्ण श्रेणी व उसके सभी अनुपातों पर चर्चा करेंगे। यह श्रेणी है लाभप्रदता अनुपात। बच्चों, श्रेणी का नाम ही आपको बताने के लिए काफी है कि यह एक महत्वपूर्ण अनुपातों की श्रेणी है, क्योंकि इसमें हम लाभ की चर्चा करने वाले हैं। और आप तो जानते ही हैं, व्यवसाय अर्थात लाभ, व्यवसायों का सबसे पहला या सबसे प्रमुख उद्देश्यों या उद्देश्यों में से एक लाभ कमाना होता है। तो कोई व्यवसाय या कोई कंपनी कितनी कुशलता से साल दर साल लाभ अर्जित कर रही है, उसके लाभ कमाने की कुशलता या सक्षमता कितनी अच्छी है या नहीं है, वो ये अनुपात हमें अलग-अलग तरीकों से बताते हैं। आइए इन अनुपातों के अंदर आने वाले जो मुख्य अनुपात हैं उनमें से कुछ की विस्तार में व कुछ की हम संक्षिप्त में चर्चा करेंगे। इन अनुपातों की श्रेणी में सबसे पहला व सबसे महत्वपूर्ण अनुपात है सकल लाभ अनुपात, ग्रॉस प्रॉफिट रेशो। अनुपात का सूत्र तो बहुत सरल है, लेकिन ये उतना ही ज्यादा महत्वपूर्ण अनुपात है। सूत्र है सकल लाभ बटा प्रचालन से निवल आगम गुणा 100। ये बात भी ध्यान रखें बच्चों कि इससे पिछले जो अपने अनुपात देखे तीसरे भाग में, वो अनुपात गुणा के रूप में दिखाए जाते हैं, जबकि इन अनुपातों में हम 100 से इसे गुणा करके प्रतिशत बना देते हैं। तो ये अनुपात आपको प्रतिशत में दिखाने हैं। सकल लाभ अनुपात हमें यह दिखाता है कि जो हमारी निवल आगम है, जो हमारी बिक्री है, उसके फलस्वरूप या उसके ऊपर हम कितना लाभ अर्जित कर पा रहे हैं। हम जितना ज्यादा लाभ अर्जित करें उतना ही बेहतर है, है ना। तो यह अनुपात जितना ज्यादा है उतना ही बेहतर है। निम्न अनुपात प्रतिकूल क्रय व बिक्री नीति को दर्शाएगा, इसलिए जैसा कि मैंने कहा, जितना ज्यादा लाभ, जितना बड़ा अनुपात, उतना ही बेहतर है। इस प्रश्न से इसकी चर्चा करते हैं। बच्चों, प्रचालन से जो आगम प्राप्त हुई है, जो बिक्री हुई है, वो नगद है पच्चीस हजार रुपए की, वह उधार है पचहत्तर हजार रुपए की।
जो वस्तुएँ हमने क्रय की हैं वो नगद है पंद्रह हज़ार रुपए, उधार है साठ हज़ार रुपए की। आवक ढुलाई जो कि एक प्रत्यक्ष व्यय है दो हज़ार रुपए का है। वेतन पच्चीस हज़ार रुपए। रहतियों में कमी, यानी आपका प्रारंभिक स्टॉक या रहतियाँ ज़्यादा थी, अंतिम स्टॉक कम है तो उनमें कमी आई है दस हज़ार रुपए की। बाह्य वापसी दो हज़ार रुपए व मजदूरी भुगतान पाँच हज़ार रुपए। आइए अब देखते हैं इन मदों की सहायता से हम सकल लाभ अनुपात कैसे ज्ञात करेंगे। सबसे पहले हमें प्रचालन से आगम चाहिए, यानी बिक्री। बिक्री दो प्रकार की है, नकद व उधार। तो दोनों प्रकार की बिक्री को आपने जोड़ा और एक लाख रुपए की आपकी कुल प्रचालन आगम प्राप्त हुई। खरीद में हमें निवल खरीद चाहिए। निवल खरीद में हमने नगद व उधार दोनों प्रकार की खरीद को जोड़ा, लेकिन जो हमने बाह्य वापसी की है, जो हमने माल वापस किया, उसको हमने घटाया, तो शुद्ध खरीद या निवल क्रय आ गया तिहत्तर हज़ार रुपए। अब हमें प्रचालन से आगम की लागत को ज्ञात करना है। आप याद करें पिछले भाग में एक सूत्र भी मैंने आपको बताया था, वो सूत्र यहाँ आप उपयोग करेंगे लाभ निकालने के लिए। उसके लिए पहले हम निकाल रहे हैं लागत। कैसे आती है लागत? प्रारंभिक स्टॉक जमा क्रय जमा जितने भी प्रत्यक्ष व्यय हैं उसमें से अंतिम स्टॉक को घटाकर। यहाँ पर हमारे पास प्रारंभिक व अंतिम स्टॉक नहीं है, हमारे पास स्टॉक में कमी दी गई है। स्टॉक में कमी कब होती है? जब प्रारंभिक स्टॉक ज्यादा हो, अंतिम स्टॉक कम हो, तो हम दोनों को घटा दें अगर, तो हमें वही मिलेगा जो हमें सूत्र में चाहिए, प्रारंभिक स्टॉक घटा अंतिम स्टॉक या रहतियाँ। ये राशि, ये मान हमें दिया हुआ है स्टॉक में कमी के रूप में, जो कि दस हजार रुपए का है। क्रय में हम निवल क्रय लेंगे जो कि तिहत्तर हजार रुपए है। प्रत्यक्ष व्यय में बच्चों देखिए, प्रत्यक्ष व्यय में हमने दो हजार व पांच हजार की राशियाँ ली हैं। पांच हजार रुपए की हम मजदूरी व दो हजार रुपए की ढुलाई या वेतन अप्रत्यक्ष व्यय है, इसलिए वेतन को हम नहीं ले रहे हैं। हमने ढुलाई व यह मजदूरी ली है जो कि प्रत्यक्ष व्यय का काम करेगी। सबको जोड़कर कुल लागत नब्बे हजार रुपए की आ गई। फिर वही सूत्र जो मैंने आपको बताया था, सकल लाभ बराबर आगम माइनस आगत। हमारी जो आगम है वो एक लाख रुपए की है, आगत नब्बे हजार रुपए की है, दोनों को घटाया दस हजार रुपए का हमारे पास यह लाभ प्राप्त हुआ। अब आप बस इसे सूत्र में रख दें, लाभ ऊपर आगम नीचे, दस हजार रुपए का लाभ एक लाख रुपए की आगम, प्रतिशत आ गई दस प्रतिशत। इस प्रकार हम इस अनुपात को ज्ञात करते हैं। यह सबसे महत्वपूर्ण अनुपातों में से है, इसलिए मैं चाहता हूं आप इस पर ध्यान दें कि कैसे हमने इसके सूत्र का इस्तेमाल करने के लिए पहले लाभ निकालना चाहा, लेकिन लाभ निकालने के लिए हमें आगम व आगत चाहिए था। आगम के लिए हमने दोनों प्रकार के आगमों को जोड़ा, क्योंकि उसमें कोई वापसी नहीं थी तो हमें कुछ घटाना नहीं पड़ा।
आगत के लिए पहले क्रय निकाला। क्रय के लिए हमने दोनों प्रकार के क्रयों को जोड़ा और वापसी को घटाया। फिर हमने आगत के सूत्र में रहतियों का इस प्रकार इस्तेमाल किया जैसा कि हमें दिया हुआ था, रहतियों में कमी आई है, कमी यानी प्रारंभिक माइनस अंतिम। क्रय हमारे पास था, प्रत्यक्ष व्यय हमने इनको जोड़ा, नब्बे हजार का लागत हमारे पास आया। आगम में से लागत को आपने घटाया, दस हजार रुपए का आपको लाभ प्राप्त हुआ। बच्चों अब आगे चलते हैं और बात करते हैं अगले अनुपात की, जो है प्रचालन अनुपात। प्रचालन यानी आपका व्यवसाय आप किस प्रकार चला रहे हैं, व्यवसाय को चलाने में लागतें क्या आ रही हैं, उससे आप आय क्या अर्जित कर रहे हैं। तो आपके व्यवसाय के प्रचालन की कुशलता को दर्शाता है। प्रचालन अनुपात का सूत्र है प्रचालन से आगम की लागत, जैसा हमने अभी पिछले प्रश्न में देखा, हम लागत निकालेंगे यदि हमें ना दिया हो तो, उसमें हम प्रचालन व्यय को जोड़ेंगे। प्रचालन व्यय के अंदर बच्चों हमें अपने व्यवसाय को चलाने में जो आने वाले अप्रत्यक्ष व्यय हैं उनको लेना होता है, जो बार-बार होने वाले नियमित अप्रत्यक्ष व्यय हैं, जैसे कार्यालयों के व्यय, प्रशासनिक व्यय, विक्रय में होने वाले व्यय, वितरण में होने वाले व्यय, कर्मचारियों के लिए किए गए व्यय या मूल्य ह्रास, इस तरह के सभी व्यय जोड़कर हमारे पास प्रचालन व्यय की राशि आएगी। प्रचालन व्यय अप्रत्यक्ष व्ययों को दर्शाता है जो नियमित रूप से व्यवसाय में होते हैं, जबकि आगम की लागत प्रत्यक्ष व्ययों को लेकर आती है। तो हमने अपने व्यवसाय को चलाने के लिए नियमित रूप से होने वाले सभी व्यय इनको जोड़कर प्राप्त कर लिए। लागत को जोड़ा हुआ, प्रचालन व्यय को जोड़ा, इनको भाग दिया आगम से, बिक्री से और फिर सौ से गुणा कर दिया। यह अनुपात किसी व्यवसाय के निष्पादन का विश्लेषण करने में सहायता करता है। निष्पादन अर्थात परफॉर्मेंस, कि एक व्यवसाय अपना कार्य किस प्रकार कर रहा है, उसकी कार्य क्षमता कैसी है। इससे हमें एक कंपनी या फर्म की कार्यकुशलता के बारे में पता लगता है। फिर उसका प्रयोग करके हम अंतर फर्म व अंतरा फर्म तुलनाएँ कर सकते हैं, यानी हम अपने फर्म की बीते वर्षों से तुलना कर सकते हैं या हम अपने फर्म की अन्य फर्मों के परफॉर्मेंस या निष्पादन से तुलना कर सकते हैं। निम्न प्रचालन अनुपात एक अच्छा संकेत होता है। निम्न अनुपात का अर्थ होगा कि आपकी जो ऊपर की राशि है, जो कि लागतों की राशि है, वो कम है और आपकी आगम की राशि ज्यादा है, यानी आप कम लागत पर ही ज्यादा आगम कर लेते हैं, तो निम्न अनुपात आपके लिए अच्छा हुआ। इसी से जुड़ा हुआ एक अनुपात है प्रचालन लाभ अनुपात। पिछले अनुपात में बच्चों हमने ऊपर लागत को रखा, इस बार हम ऊपर लाभ को रखेंगे, नीचे वही आगम है।
प्रचालन लाभ कैसे प्राप्त होगा? प्रचालन से आगम जो है उसमें से प्रचालन लागतों को घटाकर, प्रचालन आगम में से प्रचालन लागतों को घटाकर। अब इसमें और पिछले अनुपात में एक संबंध है, दोनों अनुपातों का योग हमेशा 100% होता है, इसलिए एक अनुपात को दूसरे अनुपात को 100 में से घटाकर भी प्राप्त किया जा सकता है। इसलिए प्रचालन लाभ अनुपात को 100 में से प्रचालन अनुपात को घटाकर भी प्राप्त किया जा सकता है। आइए एक उदाहरण से अब इन अभी तक के सभी अनुपातों पर चर्चा करें। हमारे पास आगम है तीन लाख चालीस हजार रुपए, आगत या लागत है एक लाख बीस हजार रुपए, विक्रय व्यय अस्सी हजार, प्रशासनिक व्यय चालीस हजार है। बच्चों यदि हमें इसे सकल लाभ अनुपात निकालना है तो सकल लाभ अनुपात के लिए हमारे पास आगम तो है, हमें सिर्फ सकल लाभ चाहिए। सकल लाभ कैसे आता है? आगम में से आगतों को घटाकर। तो तीन चालीस में से एक बीस घटाए, दो बीस का लाभ, दो बीस ऊपर आगम यानी तीन चालीस नीचे, प्रतिशत में लिखें चौसठ दशमलव सात एक प्रतिशत का सकल लाभ अनुपात आया। अब बात करते हैं प्रचालन अनुपातों की। प्रचालन अनुपातों के लिए आपको प्रचालन लागत चाहिए। प्रचालन लागत जो है वो आगम की लागत में प्रचालन व्ययों को जोड़कर आता है। प्रचालन व्ययों की जो सूची हमने पीछे देखी थी, इनमें से जो भी व्यय प्रश्न में होंगे उनको हम जोड़ेंगे। इस प्रश्न में हमारे पास विक्रय व्यय व प्रशासनिक व्यय है, तो हम प्रचालन आगम की लागत में प्रचालन व्ययों को जोड़ेंगे, जो कि विक्रय व प्रशासनिक लागत दिए गए हमें इसमें, इनको जोड़कर कुल प्रचालन लागत हमें प्राप्त होगी। अनुपात निकालने के लिए ऊपर हम कुल लागत को रखेंगे, नीचे हम आगम को रखेंगे और प्रतिशत में बदल देंगे इसे। इस प्रकार प्रचालन अनुपात प्राप्त होगा सत्तर दशमलव पांच नौ प्रतिशत। यदि हमें प्रचालन लाभ अनुपात भी निकालना होता तो हम एक तो सरलता से इसे 100 में से घटाकर भी ज्ञात कर सकते थे, जो कि उनतीस दशमलव चार एक प्रतिशत का आता। तो ये थे बच्चों हमारे तीन सबसे प्रमुख लाभप्रदता अनुपात। अब आगे जो अनुपात हैं उनकी हम पहले सूत्रों या महत्वों की चर्चा करके फिर उदाहरण के सहायता से उनके बारे में समझेंगे। अगला अनुपात है निवल लाभ अनुपात। हमने पीछे सकल लाभ अनुपात देखा, यहां हमें चाहिए निवल लाभ, शुद्ध लाभ। तो सूत्र बहुत सरल है, ऊपर निवल लाभ नीचे आगम गुणा सौ।
अब निवल लाभ का अर्थ क्या होता है? निवल लाभ कर के पश्चात लाभ को कहते हैं, इसे ध्यान से आप नोट कर लें। निवल लाभ अर्थात कर से पश्चात का लाभ। तो हमें इसमें ऊपर कर से पश्चात का लाभ रखना है, नीचे आगम रखना है। तो बच्चों, यह अनुपात हमें दर्शाता है कि प्रचालन से आगम का निवल लाभ की सुरक्षा सीमा की मापन कैसे होगी। यानी जो प्रचालन से आगम हो रही है, जो सामान बेचकर, वस्तु बेचकर बिक्री हो रही है, उससे जो आय आ रही है, उसमें हमने कितना प्रतिशत लाभ के रूप में रखा है। व्ययों आदि की पूर्ति करने के बाद हमारे पास लाभ कितना बच रहा है, यह उसकी सुरक्षा को दर्शाता है। यह दर्शाता है कि ना केवल हमारी लाभप्रदता क्या है, बल्कि जो हमने पैसा निवेश किया है, उस निवेश पर जो लाभ हम अर्जित कर रहे हैं, वो कितना बढ़िया हम अर्जित कर रहे हैं। यह व्यवसाय की संपूर्ण कार्य क्षमता का प्रदर्शन करता है, क्योंकि इसमें हम शुद्ध लाभ को देख रहे हैं तो यह हमारे व्यवसाय की संपूर्ण कार्य कुशलता को दर्शाता है। इसलिए निवेशकों के दृष्टिकोण में यह अनुपात बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। तो आइए बच्चों, अब अगले अनुपात को देखते हैं। अगला अनुपात है नियोजित पूंजी या निवेश पर प्रत्याय या प्रतिफल या रिटर्न। नियोजित पूंजी का अभिप्राय हम पहले बहुत बार देख चुके हैं। इसका अभिप्राय होता है किसी व्यवसाय में दीर्घकालीन निधि या दीर्घकालीन संपत्तियों पर किया गया निवेश। हमने पीछे के प्रश्नों में देखा कि नियोजित पूंजी अंशधारक निधि व दीर्घकालीन ऋणों को जोड़कर आता है, इसलिए इसमें हम अंशधारी निधि, ऋण पत्रों व दीर्घकालीन ऋणों को जोड़ देते हैं। इसको निकालने का एक वैकल्पिक तरीका भी है जिसमें हम गैर चालू परिसंपत्तियों और कार्यशील पूंजी को जोड़कर भी ज्ञात कर सकते हैं। इस अनुपात की गणना से लाभ से आशय ब्याज व कर से पूर्व लाभ होता है, अर्थात इस अनुपात में जब हम लाभ लेंगे तो ध्यान रखें वह लाभ ब्याज व कर से पूर्व वाला लाभ होगा। तो बच्चों, इस अनुपात की गणना के लिए हमें दो चीजें चाहिए। नीचे नियोजित पूंजी जो कि हम पहले देख चुके हैं, वो अंशधारक निधि व दीर्घकालीन ऋणों को जोड़कर आता है। ऊपर ब्याज व कर दोनों से पूर्व लाभ, इसको भी प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। अब बच्चों, यह अनुपात भी जितना अधिक आए उतना बढ़िया माना जाएगा, क्योंकि लाभ अधिक होना यह दर्शाता है कि पूंजी जो हमने निवेश की है उस पर हम अच्छा प्रतिफल निवेशकों को दे रहे हैं। इसके अतिरिक्त लाभ से जुड़े हुए व अंशधारकों को मिलने वाले लाभांशों से या उनके अंशों के मूल्यों से जुड़े हुए कुछ छोटे-छोटे अनुपात भी कई बार बहुत काम आते हैं। इन्हें हम संक्षिप्त रूप से देखकर फिर प्रश्नों में इनका प्रयोग करेंगे।
एक अनुपात है अंशधारक निधि पर प्रत्यय। आप बच्चों सूत्रों को या अनुपातों के सूत्रों को इनके नाम से भी जोड़ना सीखें कि यदि यह अनुपात कह रहा है अंशधारक निधि पर प्रत्यय, तो यानी इसमें हमें नीचे क्या लेना है, अंशधारक निधि, उसके ऊपर प्रत्यय या प्रतिफल देख रहे हैं, लाभ देख रहे हैं। तो ऊपर हमने रखा करों के पश्चात प्राप्त होने वाला लाभ, क्योंकि अंशधारकों को तो करों के पश्चात जो लाभ बचता है वो प्राप्त होता है। इसी प्रकार अगला अनुपात है प्रति अंश अर्जन। इसमें हमें देखना है कि कंपनी को जो लाभ हुआ उस पर स्वामियों का जब हक है, स्वामियों के अंशों से उसे विभाजित कर दिया जाए तो प्रति अंश कितना लाभ उन्हें प्राप्त होगा। इसके लिए हम अंशधारकों के लिए उपलब्ध लाभ को, जो सभी कर आदि चुकाने के बाद जो लाभ बच जाता है, उस लाभ को समता अंशों की संख्या से भाग देते हैं तो हमें प्राप्त होता है प्रति अंश अर्जन, अर्निंग पर शेयर। इसके पश्चात प्रति अंश पुस्तक मूल्य, फिर से आप नाम से सूत्र बनाएँ। पुस्तक मूल्य यानी संपत्तियों की बात हो रही है, संपत्तियों का संबंध निधि से भी होता है, तो हमने ऊपर लिया अंशधारकों की निधि, नीचे हमने समता अंशों की संख्या लिया क्योंकि हमें प्रति अंश निकालना है। तो समता अंशधारक निधि यानी स्वामित्व या स्वामियों का जो पैसा है वो लिया, नीचे हमने समता अंशों की संख्या को लिया, भाग दिया और हमें प्राप्त होगा प्रति अंश पुस्तक मूल्य का अनुपात। इसके पश्चात लाभांश भुगतान अनुपात, इसमें हम नाम से ही देख सकते हैं, ऊपर हमें रखना है लाभांश प्रति अंश व नीचे अर्जन प्रति अंश का जो हमने अनुपात निकाला वो, लाभांश प्रति अंश ऊपर, अर्जन प्रति अंश नीचे। मूल्य अर्जन अनुपात, इसमें मूल्य की बात हो रही है तो ऊपर आप रखेंगे प्रति अंश बाजार मूल्य, शेयर्स का अंशों का मार्केट प्राइस, व नीचे प्रति अंश अर्जन यानी वही जो अर्जन प्रति अंश का अनुपात। तो ये जो अर्जन प्रति अंश का अनुपात हुआ ये तीन जगह सीधे तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, यानी यह भी एक महत्वपूर्ण अनुपात है। आइए एक प्रश्न के जरिए इन पर चर्चा करते हैं। इस प्रश्न में हमारे पास अंश पूंजी समता चार लाख रुपए की है, हर एक अंश दस रुपए का है। हमारे पास अधिमानी अंश पूंजी भी है जो कि एक लाख रुपए की है। आरक्षित राशि एक लाख चौरासी हजार रुपए, ऋण पत्र चार लाख रुपए, चालू दायित्व एक लाख, स्थिर परिसंपत्तियाँ साढ़े नौ लाख व चालू परिसंपत्तियाँ दो लाख चौंतीस हजार रुपए की हैं। हमें अंशधारक निधि पर प्रत्यय, प्रति अंश अर्जन, प्रति अंश पुस्तक मूल्य व ये अन्य अनुपात हमें निकालने हैं।
जो अतिरिक्त जानकारी हमारे पास है वो यह है कि अंशों का बाजार मूल्य चौंतीस रुपए है व कर के पश्चात का लाभ डेढ़ लाख रुपए है। ध्यान रखें, यह कर के पश्चात का लाभ है व कर की राशि पचास हजार रुपए की है। अब सबसे पहले तो बच्चों हम इसमें निकालेंगे निवेश पर प्रत्यय। निवेश पर जो प्रत्यय है वो ब्याज व कर से पूर्व लाभ से आता है। नीचे हम रखते हैं नियोजित पूंजी, तो नीचे हमें चाहिए नियोजित पूंजी, ऊपर आता है कर व ब्याज दोनों से पूर्व का लाभ, जबकि प्रश्न में हमारे पास है कर के पश्चात का लाभ, तो और कर की राशि है। तो हमने एक प्रश्न और देखा था पहले, हम क्या करेंगे, कर के पश्चात के लाभ में कर को जोड़ देंगे तो हमें कर पूर्व का लाभ प्राप्त होगा। फिर हम उसमें ब्याज जोड़ देंगे तो कर व ब्याज दोनों से पूर्व का लाभ मिल जाएगा। तो ये जो कर पूर्व लाभ हमने निकालना है उसे कैसे निकालना है, डेढ़ लाख रुपए का जो कर पश्चात लाभ है उसमें कर को जोड़ें और फिर ब्याज की राशि को जोड़ें। अब ब्याज यानी दीर्घकालीन ऋण जो यहाँ पर ये दिया हुआ है चार लाख रुपए का, इस पर दस प्रतिशत का ब्याज, इसको जोड़ दें। तो हमने क्या किया, कर पश्चात लाभ में कर को जोड़ा तो हम कर पूर्व लाभ पे चले गए, उसमें हमने ब्याज को जोड़ा तो और पीछे चले गए और हमारे पास आ गया कर व ब्याज दोनों से पूर्व का लाभ दो लाख चालीस हजार रुपए का। नियोजित पूंजी हम कई बार ज्ञात कर चुके हैं, इसमें हम अंश पूंजियों को जोड़ेंगे, आरक्षित की राशि को जोड़ेंगे व दीर्घकालीन ऋण को जोड़ेंगे। इन सबको जोड़कर हमें दस लाख चौरासी हजार रुपए की नियोजित पूंजी की राशि प्राप्त होगी। इसे अब सरलतापूर्वक सूत्र में रखें, प्रतिशत में निकालें और आपके पास ये अनुपात आ जाएगा। अब अगला अनुपात है अंशधारक निधि पर लाभ या प्रत्यय का अनुपात। सूत्र जो हमने पीछे देखा उसमें करों के पश्चात लाभ को ऊपर रखकर नीचे अंशधारक निधि को रखना है। अंशधारक निधि यानी कि समता अंश पूंजी, अधिमानी अंश पूंजी व आरक्षित राशि, इनको जोड़कर अंशधारक निधि की राशि प्राप्त होगी, जिसे हमें अनुपात में नीचे रखना है। ऊपर हमें चाहिए करों के पश्चात लाभ जो कि प्रश्न में ही दिया हुआ था डेढ़ लाख रुपए का, उसे ऊपर रखना है। भाग देकर इक्कीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत का अंशधारक निधि के ऊपर हमने कितना लाभ कमाया यह पता चल जाता है। प्रति अंश अर्जन निकालने के लिए हमें समता अंश धारकों हेतु जो लाभ बचता है उसको लेना है। बच्चों अब देखिए, कर ब्याज इन सब का भुगतान करने के बाद हमारे पास लाभ था डेढ़ लाख का। अब उस लाभ को वितरित करना था। वितरित करने के लिए उस समय सबसे पहले हम जो अधिमानी पूंजी है इनको उनके लाभांश की राशि देते हैं। एक लाख रुपए की अधिमानी पूंजी पर बारह प्रतिशत यानी बारह हजार रुपए का यह लाभ देने के बाद डेढ़ लाख में से बारह हज़ार जब आपने घटाया तो आपके पास एक लाख अड़तीस हज़ार रुपए का वह लाभ बचा जो समता अंश धारकों के लिए, इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए बचेगा, जिसे वो आपस में वितरित करेंगे। उसको ऊपर रखकर नीचे अंशों की संख्या से हमने विभाजित कर दिया। अंशों की संख्या कैसे आई? चार लाख रुपए के कुल अंश थे, दस रुपए का एक अंश। इसको विभाजित करें, आपके पास चालीस हज़ार रुपए के अंशों की संख्या आएगी। इनको विभाजित करके आपको प्रति अंश अर्जन प्राप्त हो जाएगा। इसकी गणना हमने आपको यहाँ पर करके दिखा दिया। देखिए, अंशों पर लाभांश 12 प्रतिशत जो था बारह हज़ार, उसको घटाकर हमें समता अंशधारकों के लिए जो लाभ बचा वो एक अड़तीस का बचा, वही हमने वहाँ पर इस्तेमाल किया। मूल्य अर्जन अनुपात, इसमें हमें ऊपर चाहिए बाज़ार मूल्य प्रति अंश का और नीचे प्रति अंश अर्जन। प्रति अंश अर्जन अभी हमने पिछले प्रश्न में तीन दशमलव चार पाँच का निकाला। अंशों का बाज़ार मूल्य चौंतीस हमारे पास है, दोनों को भाग दिया और नौ दशमलव आठ छह गुणा यह आ गया। समता अंशों की संख्या भी हमने पहले मैंने आपको बताया कि कैसे ज्ञात किया हमने, चार लाख को दस से भाग देकर। अब हमें प्रति अंश पुस्तक मूल्य चाहिए, इसके लिए हमें चाहिए समता अंशधारक निधि और नीचे अंशों की संख्या। अब बच्चों, समता अंशधारक निधि में क्या होगा, हमें सिर्फ़ समता अंशधारकों का ध्यान रखना है। पीछे हमने एक बार अंशधारक निधि ज्ञात की थी जो कि छह लाख चौरासी हज़ार रुपए की थी। इसमें से अधिमानी अंशों को हटा दें एक लाख को, तो बच जाएगा पांच लाख चौरासी हज़ार रुपए, जो कि समता अंशधारक है। नीचे अंशों की संख्या हमने पहले भी ज्ञात किया, यहाँ भी हमने दिखा दिया चार लाख रुपए के अंश है समता अंश, दस रुपए उनका मूल्य है, भाग देकर चालीस हज़ार रुपए यहाँ से प्राप्त हुआ। तो समता अंशों की निधि की कुल राशि को अंशों की संख्या से भाग देकर हमें प्रति अंश पुस्तक मूल्य प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार हमने जल्दी जल्दी इन सभी अनुपातों की चर्चा की। बहुत सरल किंतु काम आने वाले अनुपात हैं, आप इन पर और प्रश्नों का अभ्यास करें। बच्चों, अभी तक हमने आज के इस भाग में लाभप्रदता वाले अनुपातों की चर्चा की, लेकिन क्योंकि यह हमारा इस अध्याय का अंतिम भाग है, हमने अभी तक के सभी भागों में विभिन्न प्रकार के अनुपातों की चर्चा की है। इस अध्याय का अंत हम एक ऐसे प्रश्न से करेंगे जिसमें हमारे पास मिश्रित अनुपातों को ज्ञात करना होगा। आइए एक प्रश्न देखते हैं जहाँ पर हमें अलग-अलग प्रकार के पाँच अनुपात ज्ञात करने हैं जो कि श्रेणी के अनुसार नहीं है। सबसे पहले हम ज्ञात करते हैं चालू अनुपात। चालू अनुपात के लिए बच्चों हमें चाहिए चालू परिसंपत्तियाँ और चालू दायित्व। चालू परिसंपत्तियाँ हमें यहाँ पर दी गई हैं जो कि एक लाख साठ हजार रुपए की है। चालू दायित्व भी हमें यहाँ पर दिया गया है जो कि एक लाख रुपए का है। आप सीधा इसे यहाँ पर डालें। इस प्रश्न का हमारा उद्देश्य है कि आप एक बार सभी प्रकार के अनुपातों की एक झलक वापस देख लें। तो यह चालू अनुपात था जो कि आपने पहले भाग में देखा।
दूसरा अनुपात हमें चाहिए तरलता अनुपात। बच्चों, तरलता अनुपात के लिए हमें तरल परिसंपत्तियाँ चाहिए। तरल परिसंपत्तियाँ हम कैसे ज्ञात करते हैं? चालू परिसंपत्तियों में से रहतियों को घटाते हैं। रहतियाँ एक लाख की दी गई हैं, उनको घटाकर हमें साठ हज़ार रुपए की चालू परिसंपत्तियाँ प्राप्त हुई, सूत्र में रखा और तरलता अनुपात भी प्राप्त हो गया। अगला अनुपात है ऋण समता अनुपात, जो कि दीर्घकालिक ऋण और अंशधारक निधि को लेकर आता है। दीर्घकालिक ऋण बच्चों हमारे पास यह ऋण पत्र है जो, जो कि तीन लाख रुपए का है। अंशधारक निधि हमारे पास चार लाख रुपए की है, तो सूत्र में रखा और आ गया ऋण समता अनुपात। ब्याज व कर से पूर्व निवल लाभ निकाल रहे हैं हम, क्योंकि हमें चाहिए ब्याज प्राप्ति अनुपात। ब्याज प्राप्ति अनुपात के लिए हमें चाहिए ब्याज व कर से पूर्व का लाभ। हमें जो यहाँ लाभ दिया गया है वो कर से पहले का लाभ है। हमें इसमें ब्याज को जोड़कर ब्याज से पहले पहुँचना है। अब ब्याज तीन लाख के ऋण पत्रों पर तेरह प्रतिशत का लगेगा, तो तीन लाख का तेरह प्रतिशत यानी उनचालीस हजार रुपए आप कर से पूर्व के लाभ में जोड़ें, आपके पास कर व ब्याज दोनों से पूर्व का लाभ तीन लाख नब्बे हजार आ जाएगा। सूत्र में ऊपर रखा, ब्याज को नीचे रखा, दस गुणा यह लाभ अनुपात भी प्राप्त हो गया। आखिरी अनुपात है रहतिया आवर्त अनुपात। इसमें आप ऊपर आगम की लागत को रखते हैं व नीचे औसत रहतियों को रखते हैं। बच्चों, आगम की लागत भी हमें पांच लाख दी गई है, रहतियां जो हमें दी गई हैं हम उन्हें ही औसत रहतियां मान लेंगे, क्योंकि हमारे पास प्रारंभिक व अंतिम की राशि तो है नहीं, तो हम इसे ही औसत मानेंगे, ऐसा आपको भी करना है। तो एक लाख रुपए का औसत अनुपात, पांच लाख रुपए का आगम की लागत, कुल पांच गुना हमारा यह अनुपात आ गया। तो बच्चों, इस प्रकार के और प्रश्न आपको भी अभ्यास करने हैं जहां पर आप श्रेणी को भूलकर अनुपात पर ध्यान दें और मिश्रित अनुपातों का अभ्यास करें, ताकि आप हर प्रकार के अनुपात की गणना करने में सक्षम हो जाएं। श्रेणियों का भी ज्ञान होना जरूरी है, अनुपातों का महत्व पता होना भी जरूरी है, लेकिन एक यह कुशलता भी जरूरी है कि आपसे कोई भी अनुपात कभी भी पूछा जाए या एक प्रश्न में दो तीन अलग तरह के अनुपात पूछे जाएं तो आप वह भी निकाल सकें। यह अध्याय काफी हद तक सूत्रों का खेल है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया पिछले भाग में, सूत्रों को लिखें बार-बार, उनसे प्रश्नों का अभ्यास करें, वह जितना हो सके इन अनुपातों को समझ कर करने की कोशिश करें। हमारी तरफ से की गई ये कोशिश इन चारों भागों में मैं आशा करता हूं आपको अच्छी लगी होगी। अभी तक के चारों भागों में यह अध्याय में जो भी हमने बताया, मैं आशा करता हूं आपको वो समझ भी आया होगा। आज के इस भाग व इस अध्याय में इतना ही। धन्यवाद।